चलिए दोस्तों, आज हम आपका जो नोट ब, नोट बनाए हैं, यह जी के जी एस की पूरी मैराथन, इसमें आपको जी के मिलेगा, यानी कि जनरल नॉलेज, जी एस मिलेगा इन जनरल साइंस, और कुछ करंट अफेयर भी हमने डाले हैं, करंट अफेयर भी आपको मिलने वाले हैं, और साथ ही साथ संविधान से भी हमने लिखा है, मतलब प्रश्न लिए। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, मैंने तो बहुत मेहनत करके इस प्रश्नों को बनाया है, बनाने का मतलब यह है निकाला है एक तरह से कह लीजिए। तो देखिए पहला प्रश्न आप सभी के लिए, भारत की पहली महिला रेलवे ड्राइवर कौन है? तो कौन है? सुरेखा यादव जी हैं। ऑप्शन दिया ममता बनर्जी तो है नहीं, ममता बनर्जी की अगर बात किया जाए तो ममता बनर्जी कौन? ममता बनर्जी जो बंगाल की आप करंट में कह सकते हैं चीफ मिनिस्टर है, यानी कि चीफ माने मुख्य, मिनिस्टर माने मंत्री, मुख्यमंत्री, ओके। तो सुरेखा यादव जी हैं ये। चलिए पहला इंपॉर्टेंट प्रश्न था, इंपॉर्टेंट है, इसे याद रखेंगे। दूसरा देखिए दिया प्रश्न, भारत में होम रूल की स्थापना पहली बार किसने की थी? होम रूल क्या होता है बताएंगे हमें कमेंट करके। इसके स्थापना बाल गंगाधर तिलक किए थे। बाल गंगाधर तिलक कौन थे? कौन थे बाल गंगाधर तिलक? और एनी बेसेंट जी कौन है? इस सरोजिनी नायडू कौन है? और एम सहगल। तो बाल गंगाधर तिलक, ये सब इंपॉर्टेंट है। तो बो, बोफोर्ट मापक्रम का प्रयोग किसकी गति को मापने के लिए किया जाता है? हवा की गति को मापने के लिए, ऐसा ही बात है, तापक्रम के लिए नहीं। तापक्रम जल का दबाव, हवा का दबाव का ज्ञात करने वाला आप याद कर लेंगे, क्योंकि एक प्रश्न से कई प्रश्न तैयार होता है। जैसे देख लीजिए, लिखा है कि बोफोर्ट मापक्रम का प्रयोग किस गति को मापने के लिए किया जाता है, ये तो बात सही है, लेकिन दूसरी समस्या इस बात की है कि अगर मान लीजिए कि यह प्रश्न आपको कुछ इसके ऊपर बना के देता है, या जल का दाब पे, हवा का दबा दबाव पे, किसी पे दे सकता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वार्ट्ज का रासायनिक नाम क्या है? सिलिकॉन हाइड्रोक्साइड। अब फटाफट मैं आपको बताऊंगा, जो इंपॉर्टेंट रहेगा वो आप देखेंगे। क्वार्ट्ज का रासायनिक नाम है सिलिकॉन हाइड्रोक्साइड। सौ प्रश्न बताने वाला हूँ आपको, एक बार दिला, याद दिला दूँ कि हंड्रेड हंड्रेड पूरे क्वेश्चन इसमें मैं कराने वाला हूँ। एक ही वीडियो में छोटी सी वीडियो बनाऊंगा जिसमें हंड्रेड प्रश्न रहेंगे। पनिहारी किस राज्य की मुख्य लोक नृत्य है? तो राजस्थान की है। चलिए, बेलर किस नदी के तट पर स्थित है? तो यांगची। यांगची कहाँ पे बहती है बताएंगे आप। लाइफ डिवाइन के लेखक कौन है? तो अरविंद घोष जी हैं। आगे, एलिफेंटा जलप्रपात भारत के किस राज्य में है? तो मेघालय राज्य में। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, अखिल भारतीय किसान सभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो स्वामी सहजानंद थे। चलिए, बेम्बनाद झील किस राज्य में है? तो केरल में है। अगला, झूठा सोना कहा जाता है आयरन पाइराइट को। प्रथम दक्षेत खेल किस देश में खेला गया था? तो नेपाल में खेला गया था। आदि शंकराचार्य का जन्म किस राज्य में हुआ था? तो केरल में हुआ था। धौली गंगा जल विद्युत परियोजना किस राज्य में स्थित है? तो उत्तराखंड में है। अगला, प्रोटीन किस गैस का, एक बार, प्रोटीन किस गैस का प्रमुख यौगिक है? तो नाइट्रोजन का है। कुतुबुद्दीन ऐबक का मकबरा कहाँ स्थित है? लाहौर में। लाहौर कहाँ पे पड़ता है? पाकिस्तान में। हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन आर्मी का गठन किसने किया था? तो चंद्रशेखर आज़ाद जी ने किया है। जी हाँ, चंद्रशेखर आज़ाद दिया भी यहाँ पे। फिर वेदों के पुनर्स्थान का श्रेय किसे जाता है? तो दयानंद सरस्वती जी को जाता है।
हरा सोना किसे कहा जाता है? चाय को हरा सोना कहा जाता है, याद रखेंगे। सबसे ज़्यादा भारत में चाय कहाँ पाई जाती है? आप बताएंगे, शायद असम में, असम में होगा तो बताएंगे। क्रिकेट देखिए ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है बीसवां, क्रिकेट में भूमि से स्टंप की ऊंचाई कितनी होती है? अट्ठाईस इंच होती है, ध्यान रखेंगे सभी भाई। क्रिकेट में भूमि से स्टंप की ऊंचाई, जहाँ पे क्रिकेट की भूमि से स्टंप बोले तो जो स्टंप वो गाढ़ा रहता है, जैसे एक आप देखते होंगे जहाँ पे बॉलिंग की जाती है वहाँ से एक स्टंप रहता है, और एक जहाँ पे बैटिंग की जाती है वहाँ के स्टंप गाढ़ा रहता है। हम्म, तो उसकी ऊंचाई यानी कि यह ज़मीन, जैसे ज़मीन से ऊंचाई तक जहाँ बेल लगी रहती है उसकी ऊंचाई पूछा है दोस्तों, तो वह अट्ठाईस इंच होती है, सभी साथी याद रखेंगे। खिलाड़ी होते हैं, किसमें खिलाड़ी होते हैं, ये तो प्रश्न है, ये वैसा है खिलाड़ी होते हैं। अगर मान लीजिए क्रिकेट में कितने खिलाड़ी होते हैं, ग्यारह खिलाड़ी होते हैं, ठीक है ना। तो इसी की बात थी, प्रश्न ही था इसमें कितने खिलाड़ी होते हैं, तो ग्यारह खिलाड़ी होते हैं, ग्यारह प्लेयर खेलते हैं। वैसे टीम बनती है पंद्रह सदस्यीय टीम नहीं बनती है, बारह सदस्यीय टीम, पंद्रह सदस्यीय टीम अधिकतर बनती है। देखिए कालिदास सम्मान किस राज्य सरकार द्वारा दी जाती है, ये आप मुझे बताएंगे। कालिदास सम्मान किस राज्य सरकार द्वारा दी जाती है? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, हिमाचल प्रदेश और आंध्र प्रदेश, बताएंगे कमेंट करके। अगला है संगम साहित्य की संरचना रचना किस भाषा में? तो तमिल भाषा में, सही है। अगला प्रश्न चौबीसवां प्रश्न यह है कि अयोध्या में स्थित बाबरी मस्जिद का निर्माण बाबर के आदेश पर किसके द्वारा किया गया था? तो मीर का, मीर बकी, मीर बकी नाम का वो व्यक्ति था। किस मुगल शासक का मकबरा भारत में नहीं है? तो जहांगीर का नहीं है। आयरन शब्द का संबंध किस खेल से है? तो गोल्फ से है। हंग्री स्टोन्स ना पुस्तक के लेखक कौन है? रविंद्रनाथ टैगोर जी हैं। सल्तनत काल में सदका किस प्रकार का कर था? तो धार्मिक कर था। अगला, आपात उपबंध किस देश से लिया गया है? जर्मनी से लिया गया है। पटना उच्च न्यायालय की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो उन्नीस सौ सोलह में, याद रखेंगे। हिंदुस्तान शिपयार्ड की स्थापना किस वर्ष हुई थी? उन्नीस सौ बावन में हुई थी। कितने में हुई थी? उन्नीस सौ बावन यहाँ पे दिया है। अलाई दरवाज़ा दिया है दोस्तों। अलाई दरवाज़ा का निर्माण किसने किया था? अलाउद्दीन खिलजी ने किया था। अलाई से अलाउद्दीन समझेंगे। दलित वर्ग मिशन की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो उन्नीस सौ छह में की गई थी। भारत छोड़ो आंदोलन के बाद महात्मा गांधी को कैद करके कहाँ रखा गया था? तो आगा खान पैलेस में। कानून निर्माण हेतु प्रस्तावित विधेयक में कितने वाचन होते हैं? तो तीन वाचन होते हैं, याद रखेंगे। कानून निर्माण हेतु प्रस्तावित विधेयक में कितने वाचन होते हैं? तीन। नहर कटिया क्षेत्र किस राज्य में है? तो असम में है। Automatic research association of India कहाँ स्थित है? पुणे में है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
पूरा नोट मैं बनाया हूँ, आपको पूरा दिखा देता हूँ। आप लोग सभी लोग जो एस आई की हमारे दोस्त तैयारी कर रहे हो, क्योंकि इसमें करंट में आने वाला है, आप सभी जानते हैं, तो उसके लिए महत्वपूर्ण है सभी प्रश्न बहुत ज़बरदस्त। अगर आपको अच्छा लगे जरूर कमेंट करेंगे सभी साथी जो भी देखते हैं। महाजनपदों का उदय किस शताब्दी में हुआ था? तो छठी शताब्दी में। अगला, कोल विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? तो बुद्धो भगत ने। अगला चालीसवां, वालिकुम विद्रोह किस राज्य में चलाया गया था? तो केरल में। ओलंपिक म्यूजियम कहाँ पर स्थित है? तो लुसाने में। संयुक्त अरब अमीरात की राजधानी कहाँ है? अबू धाबी में। देखिए इस तरह से इतना तेज़ मैं बता रहा हूँ ताकि आप लोग स्क्रीनशॉट लेके या वीडियो रोक करके आप लिख सकते हैं अपने कॉपी में। दूसरी बात क्या है, इसमें मेरा पर्पज़ नहीं है कि वीडियो लंबी हो, दुनिया भर की बकवास करना, ऐसा कुछ नहीं। मेरा यही मतलब है कि आपको कम से कम समय में सौ प्रश्न बता दूँ, नहीं तो सौ प्रश्न बताने के लिए लोग आधे घंटे या कम से कम आधे घंटे इसका एक घंटे जाएगा समझाते बैठेगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। राज पुनर्गठन आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो फजल अली थे। अंग्रेजों ने सिराजुद्दौला, सिराजुद्दौला, सिराजुद्दौला लिखा, हाँ सही है, इसको ऐसे लिखना चाहिए था। सिराजुद्दौला लिखने का मतलब सिराजुद्दौला, सिराजुद, इसको ऐसे लिखा जाता है दौला। इस तरह भी आप लिख सकते हैं, नहीं तो इसका लिखने का कई तरीका होता है। एक तो सिराजुद्दौला, यानी कि ऐसे करके ऐसे रहता है सिराजुद्दौला, कई प्रकार से लिखा जाता है। तो अंग्रेजों ने सिराजुद्दौला के साथ कौन सी संधि की थी? अलीनगर की संधि की थी। चौदहवीं सूत्री प्रस्ताव किस रिपोर्ट के विरुद्ध था? चौदहवीं सूत्री तो नेहा रिपोर्ट कोई दी है, नहीं नहीं नेहरू, नेहरू सॉरी नेहरू रिपोर्ट है। आगे जवाहर सागर जलाशय का निर्माण किस नदी पर है? तो चंबल नदी पे है। और चंबल नदी कहाँ बहती बताएंगे सभी साथी। गीता रहस्य पुस्तक, सॉरी गीता रहस्य पुस्तक के रचयिता कौन है? बाल गंगाधर तिलक जी हैं। महाराजा रणजीत सिंह तथा चार्ल्स मेटकांग मेटकाफ के बीच कौन सी संधि हुई थी? यह तो लिखा नहीं गया है, मतलब अरे सॉरी <laughs> कहना लिखा नहीं, यह आप बताएंगे क्योंकि जो प्रश्न इम्पोर्टेंट है उसे मैं आप लोगों के लिए रखा हूँ, इसलिए मैं एक एक प्रश्न नहीं बीच में बताया हूँ, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि लोग अगर हमारी वीडियो देखेंगे तो कमेंट तो करेंगे कि हाँ ये प्रश्न मुझे आते थे, आसान तो नहीं है। चलिए, हर्षवर्धन, हर्षवर्धन प्रयाग में प्रत्येक कितने वर्षों में धार्मिक सम्मेलन कराता है? तो पाँचवें। किस संविधान संशोधन के तहत लोकसभा का कार्यकाल छः वर्ष से घटाकर पाँच वर्ष कर दिया गया? तो चौवालीसवां में, ठीक है ना। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इस, इसको तो मोस्ट इंपॉर्टेंट रखिए। कह रहे हैं कि किस संविधान संशोधन के तहत, संविधान संशोधन के तहत लोकसभा का कार्यकाल छः वर्ष से घटाकर पाँच वर्ष कर दिया गया था, चौवालीसवां। अगला, मूल कर्तव्य से संबंधित प्रावधान किस समिति के आधार पर शामिल किया गया है? तो स्वर्ण सिंह समिति। आगे चलिए दोस्तों बढ़ते हैं। दिया है देखिए पचासवां इक्यावनवां प्रश्न है, येलो बुक किस देश की राजकीय फाइल है? तो फ्रांस की है। ओबरा परियोजना किस राज्य की ताप विद्युत परियोजना है? उत्तर प्रदेश।
उनचासवां, उनचास समांतर अक्षांश रेखा किन दो देशों को अलग करती है? तो यूएसए एवं कनाडा। यूएसए मतलब यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका और कनाडा। कनाडा और उत्तरी अमेरिका, कनाडा कहाँ स्थित है? उत्तरी अमेरिका में स्थित है। उत्तरी अमेरिका में नहीं बल्कि उत्तरी उत्तरी अमेरिका के पश्चिम में स्थित है। हम अपने एटलस से बात कर रहे हैं। चलिए, विश्व एटलस। जैन धर्म के पांचवें, पांचों व्रतों में से सर्वाधिक महत्वपूर्ण व्रत कौन है? सर्वाधिक महत्वपूर्ण व्रत कौन सा? आचार्य अस्तेय है। पूरब का इंग्लैंड कहा जाता है न्यूजीलैंड को। पूरब का इंग्लैंड कहाँ किया जाता है? न्यूजीलैंड को। न्यूजीलैंड का खुद किस, न्यूजीलैंड जो है वह अगर महाद्वीप की चर्चा करें तो ये ऑस्ट्रेलिया के आसपास, ऑस्ट्रिया के आसपास, बहुत दूर ऑस्ट्रिया से, ऑस्ट्रिया और ऑस्ट्रेलिया से। तो यह न्यूजीलैंड एक द्वीप है। यह क्या है? द्वीप है, ठीक है ना, याद रखेंगे सभी साथी। और यह ऑस्ट्रेलिया के दक्षिण में पड़ता है, आगे दक्षिण पूर्वी में पड़ता है। असवान बाग अफ्रीका की किस नदी पर स्थित है? असवान बाग अफ्रीका की किस नदी पर स्थित है? तो नील नदी। नील नदी की लंबाई 6650 किलोमीटर है, 6650। गंगा की लंबाई आप बताएंगे 2225 है ना। तो नील नदी कितनी दूरी है? इन सबसे इम्पोर्टेंट दोस्तों बात यह है कि जो नील नदी है किन देशों के, किन देशों में बहती है, क्योंकि देशों की इसलिए मैं जिक्र कर रहा हूँ क्योंकि ये कई देशों में होके बहती है और ये अफ्रीका में आती है, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं। निम्न में से कांगो रिपब्लिकन किसके उत्पादन में अग्रणी देश है? तो डायमंड में। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्न में से किस नहर को समुद्री जहाज़ों के आवागमन के लिए चौड़ा किया जा रहा है? तो पनामा नहर। पनामा नहर कहाँ पे है? स्वेज नहर कहाँ पे है? देखिए स्वेज नहर की मैं जिक्र का यहाँ पे दिया गया है। अलापुज्जा है, इंडोवर नहर, ये सारे नहर के बारे में पढ़िएगा क्योंकि दोस्तों यह इतना इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि यह कई परीक्षाओं में कई बार आया है। और दूसरी बात यह है कि यह जो है इम्पोर्टेंट इसलिए भी है क्योंकि जो प्रश्न बहुत महत्वपूर्ण होते हैं वह प्रश्न ऐसे होते हैं कि मतलब जैसे कि उसमें देखिए दिया रहता है। जैसे अभी मान लीजिए प्रश्न में ही देख लीजिए आप, लिखा है कि निम्न में से किस नहर को समुद्री जहाज़ों के आवागमन के लिए चौड़ा किया जा रहा है? तो पनामा नहर, स्वेज नहर, ये सब बहुत, दोनों पनामा नहर और स्वेज नहर बहुत इंपॉर्टेंट दोनों नहरें, दोनों नहरों के बारे में सभी साथी याद रखेंगे। अगला प्रश्न उनसठवां ध्यान देंगे सभी साथी। बैरिन लैंड के नाम से कौन सा यूरोपीय प्रदेश जाना जाता है? तो टुंड्रा प्रदेश। टुंड्रा है, टैंगा है, स्टेपी, आल्पास, ये जितने भी प्रदेश हैं यह प्रदेशों से एक से एक प्रश्न बने हैं। आपसे मैं बताऊं जैसे प्रश्न कैसे बने हैं कि टैंगा के स्टेपी, स्टेपी में किस प्रकार के घास के मैदान पाए जाते हैं टुंड्रा में, तो यह महत्वपूर्ण है, आप इसे देख लेंगे। जंजीबार और पेम्बा, पेम्बा द्वीप किसके उत्पादन के लिए विश्व प्रसिद्ध है? तो काली मिर्च के लिए ध्यान रखेंगे। जंजीबार और पेम्बा द्वीप की अगर बात किया जाए, जंजीबार और पेम्बा द्वीप किसके उत्पादन के लिए प्रसिद्ध हैं? तो काली मिर्च। आगे दक्षिण अफ्रीका में पैदा की जाने वाली प्रमुख फसल क्या? मक्का। मक्का सबसे ज़्यादा दक्षिण अफ्रीका में पाई जाती है, मतलब दक्षिण अफ्रीका में, दक्षिण अफ्रीका देश की बात की गई, विश्व की नहीं। यहीं पे बहुत लोग कन्फ्यूजन में गलत मारते हैं। दक्षिण अफ्रीका, दक्षिण अफ्रीका की दोस्तों बात किया गया, दक्षिण अफ्रीका क्या एक देश का नाम है, है ना, दक्षिण अफ्रीका एक देश है। दूसरी बात है कि अगर अमेरिका की बात, अमेरिका में भी मक्का बहुत पाया जाता है। अगर अमेरिका में अगर सबसे ज़्यादा क्या पाया जाता है तो मक्का ही पाया जाता है।
भारत में सबसे ज़्यादा क्या पाया जाता है अगर देखा जाए तो गन्ना, उसके बाद गेहूँ है भारत की। चीन में सबसे ज़्यादा क्या पाया जाता है आपको मैं बता दूँ, चीन में सबसे ज़्यादा चावल पाया जाता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। फ्रांस लिख दिया यहाँ पे, फ्रांस होना चाहिए। फ्रांस में मोटर गाड़ी निर्माण का प्रमुख केंद्र क्या है? पेरिस है। पेरिस जो है फ्रांस की राजधानी, याद रखेंगे। पोपा ज्वालामुखी कहाँ स्थित है? पोपा ज्वालामुखी म्यांमार में स्थित है। म्यांमार की राजधानी रंगून। चलिए, लेबनान का प्रसिद्ध तेल निर्यातक केंद्र क्या है? त्रिपोली है। लेबनान कहाँ पे पड़ता बताएंगे आप। निम्न में से किस देश में एकांग गुहा पर्वत शिखर स्थित है? चलिए बढ़ते हैं दोस्तों, वह है अमेरिका में। अच्छा, छठवां प्रश्न देखिए, किस देश को प्राचीन काल में सियाम के नाम से जाना जाता है? तो थाईलैंड को। सी, सीजरलैंड घाटी एवं वेसर घाटी लौह अयस्क क्षेत्र किस देश में स्थित है? तो जर्मनी में। जिनेवा झील किस देश में स्थित है? तो स्विट्जरलैंड में। जैन धर्म के अंतिम तीर्थंकर महावीर स्वामी का जन्म किस क्षत्रिय गोत्र में हुआ था? तो जंत्रिक, जांत्रिक में, याद रखेंगे। अगला, जैन ग्रंथों की रचना किस लिपि में हुई थी? तो प्राकृत लिपि में। दोहरी नागरिकता इनमें से किसकी विशेषता है? संघीय सरकार की। यूनानियों को भारत से बाहर किसने निकाला था? चंद्रगुप्त मौर्य जी ने निकाला था, सही है। चोलेश्वर नामक मंदिर का निर्माण किसने किया था? तो विजया, विजयालय ने। तराइन की दूसरी लड़ाई में पृथ्वीराज को किसने पराजित किया था? मोहम्मद गोरी। मोहम्मद गोरी बहुत बार पराजित किया था। मोहम्मद गोरी और पृथ्वीराज चौहान के ही बीच में ये मोहम्मद गोरी इनकी आँखियाँ निकलवा लिया था, आँख निकलवा लिया था। उसके बाद ये चौहान जी ने मोहम्मद गोरी का वध कर देते हैं। मत चुको चौहान, वो क्या है आप जानते होंगे इसके बारे में, एक शब्द है कि बावन गज ता बैठा चौहान मत चुको चौहान, ऐसा ही कुछ है, आप बताएंगे मुझे। पश्चिम बंगाल की सीमाएं कितने देशों से लगती है? पश्चिम बंगाल की राजधानी जो है कोलकाता है, और पश्चिम बंगाल की सीमाएं कितने देशों से लगती? तो तीन देश। तीन कौन देश हैं? एक तो बांग्लादेश है, एक म्यांमार है, बांग्लादेश, म्यांमार और भूटान, याद रखेंगे, बताएंगे आप सभी लोग। सर्वप्रथम इंडिया शब्द का प्रयोग भारत के लिए किस भाषा में किया गया? तो ग्रीक भाषा। ग्रीक भाषा कहाँ की भाषा बताएंगे सभी साथी, और ग्रीक ही भाषा में बहुत कुछ लिखा है, ग्रीक हुआ, लैटिन हुआ। आगे बढ़ते हैं। भारत की उत्तर से दक्षिण तक की लंबाई कितनी है? तीन हज़ार दो सौ चौदह किलोमीटर। उत्तर से दक्षिण, यानी कि उत्तर से दक्षिण बोला दोस्तों, यानी कि हिमालय से लेकर के, हिमालय बोले तो जम्मू कश्मीर बोलिए, बल्कि हिमालय नहीं, जम्मू कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक भारत की लंबाई कितनी है? उत्तर से दक्षिण बोला है तो तीन हज़ार दो सौ चौदह। आगे बढ़ते हैं। भारतीय राज्यों में से किससे होकर कर्क रेखा नहीं गुजरती? उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश राज्य से कर्क रेखा नहीं गुजरती, याद रखेंगे। भारत की मुख्य भूमि को रामेश्वरम द्वीप से कौन अलग करता है? कौन अलग करता है? अलग की बात आई है तो अलग कौन करता है? पंबन चैनल। आगे, कौन सा संविधान संशोधन पंचायती राज व्यवस्था से संबंधित है? तिहत्तरवां। अगला, हंटर आयोग की नियुक्ति इनमें से किसके शासनकाल में हुई थी? तो लॉर्ड रिपन। आगे, राज्य की जैव संकल्पना निम्न में से किससे, किस एक से संबंधित है? तो मैकियावली, मैकियावेली बल्कि उनका नाम है। भारत में अनुसूचित जातियों, जनजातियों और आंग्ल भारतीयों को विशेष प्रावधान शुरुआत में कब तक के लिए किया गया था? तो 1960। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं।
भारतीय संविधान की रचना के समय संविधान सभा का संवैधानिक सलाहकार कौन था? तो बी एन राव जी थे। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद को डॉक्टर भीमराव अंबेडकर भारतीय संविधान का उदय और आत्मा कहा गया? अनुच्छेद बत्तीस याद रखेंगे। अगला, मौलिक अधिकार निलंबित किए जा सकते हैं राष्ट्रपति द्वारा। सत्ताईसवां, राष्ट्रपति संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रीय आपात स्थिति घोषित कर सकता है? तो अनुच्छेद तीन सौ बावन याद रखेंगे। अब मैं एक एक लाइन का प्रश्न बनाया हूँ, सब विकल्पी है, लेकिन मैं सोचा हूँ समय बचते हुए सौ होगा। किस बौद्ध ग्रंथ में सोलह महाजनपदों का उल्लेख है? तो अंगतुर में, अंग, अंग, अंगुत्तर में। संसद में पहला लोकपाल विधेयक कब रखा गया था? तो उन्नीस सौ अड़सठ में। पूर्व का स्कॉटलैंड किस राज्य को कहा जाता है? तो मेघालय को कहा जाता है। संविधान का कौन सा अनुच्छेद संघ लोक सेवा आयोग से है? तो तीन सौ पंद्रह, अनुच्छेद तीन सौ पंद्रह, आर्टिकल थ्री फिफ्टीन। संघ लोक सेवा आयोग का अध्यक्ष की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति जी करते हैं। एक इलेक्ट्रॉन पर कितना आवेश होता है? माइनस एक दशमलव छः गुणे दस की पावर उन्नीस। मोहनजोदड़ो कहाँ स्थित है? तो सिंध में। सिंध कहाँ पड़ता बताएंगे। हड़प्पा सभ्यता किस युग की थी? तो कांस्य युग की थी। हड़प्पा सभ्यता किस युग की थी? कांस्य युग की थी। सिंधु घाटी की सभ्यता में घोड़े के अवशेष कहाँ मिले हैं? तो सुरकोदा, सुरकोटदा में। सुरकोटदा नाम ही बड़ा अजीब है, सुरकोटदा, सुरकोटदा। चलिए नाइन्टी सेवन वहाँ देखिए, हड़प्पा सभ्यता खोज किस वर्ष में हुई थी? उन्नीस सौ इक्कीस में याद रखेंगे। उन्नीस सौ इक्कीस में ही शायद असहयोग आंदोलन भी शुरुआत हुई है, अगर मैं गलत नहीं सही होगा तो आप बताएंगे असहयोग आंदोलन के बारे में। इजराइल की गुप्तचर संस्थाएं क्या? मोसाद। देखिए इजराइल की गुप्तचर संस्थाएं अमेरिका की, चीन की, जर्मनी की, इंग्लैंड की, फ्रांस की, ऑस्ट्रेलिया की, तमाम लोगों की याद कर लीजिएगा। मेन प्रश्न है ये, प्रश्न इंपॉर्टेंट है, इससे प्रश्न बनते हैं। यूनाइटेड किंगडम का राष्ट्रीय पशु क्या? रोबिन रेड ब्रेस। तो इसी प्रकार से खतरनाक सब देशों को दे देता है, जैसे ऐसे कंट्री को देता है ना, जैसे दिया यूनाइटेड किंगडम। यूनाइटेड किंगडम का मतलब आप समझते हैं यूके, इसका शॉर्ट फॉर्म होता है दोस्तों यूके। दूसरी समस्या इस बात की है <laughs> कि यूके यूनाइटेड किंगडम कि जैसे यूनाइटेड किंगडम का है रोबिन एंड ब्रेस्ट, इसी प्रकार से दिया ऑस्ट्रेलिया का न दे के ऑस्ट्रिया का दे सकता है, न्यूजीलैंड इंग्लैंड का न दे के स्कॉटलैंड का दे सकता है, नीदरलैंड का दे सकता है, न्यू फाइव लैंड का दे सकता है, ठीक ना। लैंड में जो लैंड माने द्वीप होता है, किसी भी लैंड का दे सकता है, आप याद रखेंगे। तो इसी प्रकार से दोस्तों कई कंट्री का आप ऐसे कंट्री को, क्योंकि हम आपसे बताएं कि एक सौ छियानवे कंट्री तो हैं यूपी, अगर आप गूगल में सर्च मार के देखेंगे तो, लेकिन उससे ज़्यादा है, क्योंकि ओलंपिक दो हज़ार सोलह बीस जो ओलंपिक हुआ, बीस में तो नहीं बल्कि सोलह ओलंपिक मुझे याद आता है, उसमें बारह दो हज़ार बारह ओलंपिक चीन में शायद हुआ था, तो उसमें दो सौ आठ कंट्री लगभग भाग लिए थे, दो सौ छः कंट्री, ठीक ना। तो उस तरह से बहुत कंट्री हैं, लेकिन अभी रजिस्टर्ड नहीं है, तो इसलिए। तो देखिए अगला प्रश्न जो सौवां इंपॉर्टेंट प्रश्न है, नेशनल असेंबली किस देश की संसद है? अगर मैं पाकिस्तान में लिखा रहा था, अगर मैं अगर इसे कराता तो बहुत लोग गलती करते हैं। तो नेशनल असेंबली पाकिस्तान की है, नेशनल असेंबली भारत की भी है क्या, ये आप बताएंगे, या भारत की क्या है ये आप बताएंगे। बहुत लोग अगर गलती कर देते हैं ऐसे, नेशनल असेंबली पाकिस्तान की है, भारत की है, नेशनल शब्द सभी लोग सुने हैं, असेंबली बोले तो भारत की ही हो सकती है। तो ये रहा सौ का मैराथन। तो अट्ठाईस मिनट लगभग उन्नीस मिनट की मेरी वीडियो हो। तो जय हिंद दोस्तों।
जय हिंद।